नमस्कार सिल्क टीवी देख रहे आप और मैं हूँ आपके शाथ निश्र गुपता आए करते खबरों की शुर्वात सबसे पहले एक निज़र डालते आज की हेड्लाइस पर पुर्व रेल्वे के उप महा प्रवंदक पहुँचे भागलपूर रेल्वे स्टेशन पर इसर सहीद कॉलनी का किया निरिक्षन दिये कई दिसाने देश एसपी अव्यान के नैत्रित में बालू घाटों पर चलाया गया छापे मारी अव्यान छे ट्रैक्टर सहीद चार बालू माफिया ग्रिपतार नावालिक से दुसकर्म के परियास मामले में कोट ने आरोपी को सुनाई सजा नाथनगर थाना छेतर की है घटना दो दिवसी युवा महुतसब का हुआ शुबारम पर्मपरागत कला को जिबंत रखने के उद्देश से हुआ है उजड और पिर पैथी में कटाव का कहर जारी देखते ही देखते गंगा में विलीन हुआ मंदीर और अब खबरे विस्तार से पुर्व रेलवे के AGM संजय सिंग गहलोत सोमबार को भागलपुर पहुचे जहां रेलवे स्टेशन पर अधिकारियों ने AGM का श्वागत किया इसके बाद AGM ने पूरे स्टेशन परिसर का निरिक्षन किया इस दोरान इस्टेशन परिसर में चल रहे विकास कारियों को देखा और कई आवश्यक दिसानिर देश दिये इसके बाद AGM ने रेलवे कॉलोनी का निरिक्षन किया वहीं कॉलोनी में रह रहे रेलवे कर्मियों ने अपनी समस्याओं से AGM को अफगत कराया और समस्या समाधान करने की मांगी वहीं AGM ने जल्दी समस्या समाधान करने का निरिक्षन के बाद AGM ने इस्टेशन परिसर में चल रहे कारियों की समिक्षा की दरसल दो मापुर्व AGM भागल पुराये थे इस दौरान उन्होंने रेल्वे अधिकारियों को कई दिसा निर्देश दिये थे जिसकी आज समिक्षा की गई निरिक्षन के दौरान ADRM, स्टेशन अधिक्षक, रेल्वे के अधिकारी RPF एवं GRP मौजूद थे बालू के अवेद खनन को लेकर सोंबार की अहले सुबा, ASP अव्यान ओमपरकास सिंग के नैतरिद में बालू घाटो पर छापे मारी की गई इस दौरान पुलिस ने छे बालू लद्धे ट्रेक्टर के साथ चार माफिया को मौके से दबोच लिया ASP ओमपरकास सिंग ने कहा कि मादा चक स्थित बालू घाट से अवेद बालू उठाव की सूचना मिली थी जिसके बाद छापे मारी अव्यान चलाया गया जिसमें मादा चक गाओ के राजिस कुमार, राकेस कुमार, महोता गाओ के अमीत कुमार, एबं सलेमपूर के गौतम पाशवान को ग्रफतार किया गया है ASP ने कहा कि किसी भी सूरत में प्रतिबंदित घाटों से बालू का उठाव नहीं होने दिया जाएगा चापे मारी के बाद बालू माफियाओं में हरकंप मचा हुआ है चापे मारी टीम में अमरपूर थाना द्यक्ष कुमार सन्नी, सुनील सिंग, जमसेद खान समेथ कई पुलिस कर्मी शामिल थे भागलपूर पोकसो कोट ने सोमबार को नावालिक लर्की से दुसकर्म के परियास मामले में एक आरोपी को चार वर्ष की कठोर्तम सजा सुनाई घटना नाथनगर थाना च्षेतर के 16 जनबरी 2016 की है दरसल सुभा जब लर्की ट्यूशन परने जा रही थी उसी दौरान आरोपी संजय मंडल ने नावालिक को मकई की खेत ले जाकर दुसकर्म करने का परियास किया था किसी तरह लड़की आरोपी के चुंगुल से छुटकर घर पहुची और घटना की सूचना अपने परिजनों को दी जिसके बाद नाथनगर थाने में मामला दर्च कराया गया था वहीं कोट में पांच गवाहू ने घटना के समर्थन में गवाई दी जिसके अधार पर पॉक्सो के स्पेशल जज बिनोध कुमार तिवारी की अदालत ने आरोपी को दोसी पाते वे चार वर्स की कठोर सजा सुनाई साथी दस हजार रुपए का अर्थ डंड भी लगाया भागलपूर के टाउन हौल में सोंबार को दो दिवसी युवा महसब का शुबारंब हुआ कारिकरम का उधगाटन ADM राजेस कुमार जहाराजा, सिविल सर्जार डॉक्टर विजय कुमार, जिला पंचायती राजपदाधिकारी एवं जिला जन संपर्क पदाधिकारी बिन्दूसार मंडल ने सयुक्त रूप से दीब जला कर किया महसब के पहले दिन सास्त्रिय गायन, सुगम संगीत, भरत नाटियम, कत्थक, चित्र कला, मुर्ती कला, शिल्प कला एवं नाटक परतियोगिता आयूजित किया गया एडियम राजर ज्जार राजा ने बताया कि प्रमपरागत कला को जिवंत रखने के लिए जिला अस्तर पर युबा महसब का आयोजन भागलपूर जिला परश्रासन की ओर से किया गया है जिसमें बहतर परदर्शन करने बाले परति भागियों को राज अस्तर पर अपनी कला दिखाने का मौका मिलेगा इस अपसर पर SDO आसिस नारायन, डॉक्टर विजै मिश्रा, अजै अटल, केके, जास्ताहित महतसब से जुरे लोग मौचूद थे इसका मूल उद्देश जो हमारी पर्मपरागत जो संस्कृती और जो हमारे पर्मपरागत कला की विधा है इसे संगीत हो गया, निर्ट हो गया, एकांकी नाटी हो गया, चित्रकला हो गया इस सारे विधाओं में जो उवर्ते वे कलाकार में उनकी पहचान, चिलास्तर पर स्थापिक करना, और फिर देश अस्तर पर उनकों स्थापिक करने का यह प्यास किया जा रहा है भागलपुर के पिरपैथी रानी दियारा में गंगा का कटाब दिन प्रती दिन बढ़ता ही जा रहा है कटाब के कारण अब तक दरजनों घर गंगा नदी में शमा चुके है वही कटाब को लेकर ग्रामिन भी काफी दश्यत में है सोंबार की सुभा प्राचिन काली मंदिर कटाब की भेट चर गया दरसल कुछ दिनों से मंदिर के नीचे कटाब जारी था अचानक देखते ही देखते मंदिर गंगा नदी में विलीन हो गया ग्रामीनों के अनुशार कटाव निरोधी कारे को लेकर सम्मंदित विभाग को आवेदन दिया गया है लेकिन कटाव रोकनी की दिशा में कोई कारवाई नहीं हुई कटाव के कारण दर्जनों परिवार गाउ से पलायन कर चुके है पांस दिवस्य भागलपुर महतसब को लेकर रभिवार को आयोजन समीती की बैठक अंगार कॉंपलेक्स में हुई बैठक की अध्यक्षिता समीती के अध्यक्ष मोहमद जियाव रहमाननी की बैठक को शंबोधित करते हुए श्वागता ध्यक्ष सा सिक्षाविद राजिप कांत मिश्रा ने कहा कि भागलपुर महतसब किसी एक संस्था का आयोजन नहीं है बलकि ये पूरे सहरवाशियों का आयोजन है और सभी को महतसब में श्रयोग देना चाहिए वहीं प्राधानस अलाकार रमन कर्ण ने कहा कि भागलपुर से हवाई सेवा नहीं होने के कारण कई राष्टियक अलाकार महतसब में शिरकत नहीं कर पाते हैं अध्यक जियाओर रह्मान ने कहा कि भागलपूर महत्सब 11 दिसंबर से सुरू होगा जो 15 दिसंबर तक चलेगा महत्सब में दर्शकों का प्रवेश पूरी तरह से निशुल्क है उन्होंने कहा कि परतिभागी समीती के कारियाले से फॉर्म प्राप्त कर सकते हैं इस अफसर्प उपाद्यक सत्य नरायन परशाद, बिजया मोहिनी, डॉक्टर संजे कुमार निराला, नरेश सा, गोबिन दगरबाल, विश्नू सा, तवरेज अक्तर, बिजय घोश सरीच समीती के सदस्ने मौजूद थे वक्तों चला एक छोटे से ब्रेक का मिलते, ब्रेक के बाद आप देखते रहे सिल्क टिवी हर शाल की तरह इस शाल भी शर्दियों के आते ही तिवतन पोटाला मार्केट भागलपुर के तिलका मांजी, कठलबारी, नियर आदित्य विजन भागलपुर में खुल चुका है यहां हर तरह के गर्म कपरे, जैकेट, स्वेटर, साल, कंबल, टोपी, मौफलर उचित कीमत पर उपलप्त है महिला, पुरूश, एबं बच्चे के लिए बहतरिन क्वाइलिटी, एबं एक से एक डिजाइन में गर्म कपरों की रेंज उपलप्त है तो देर किस बाद की, आजी चले आईए तिवतन पोटाला मार्केट, दिलका मांजी, कठलवारी, नियर आदित्ते विजन, भागलपूर अगर शहरों में रहने की तमन्ना हो, तो क्यों न एक घर अपना हो, अगर PVY आस्था ड्रिन्स आपका अपना हो, तो क्यों बाजारे माफिल में भटकना हो PVY आस्था ड्रिन्स कंस्ट्रक्शन प्राइबेट लिमिटेड लेकर आया है एक लाग रुपे परती कठा में आकर्शक स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट अत्यादोनिक सुविदाओं से लेक्स प्रोजेक्ट में पहले पोजिशन पाएं, फिर रजिस्ट्री कराएं तीस फिर चोड़ी सडक, नाली, चोविस घंटे बिजली, पार्किंग, जीम, होस्पीटल, एवब अन्न कई सुविदाओं के साथ वास्तु को ध्यान में रखकर बनाया गया मंदीर और चिल्डरन पार्क भी PBY आस्ता ड्रीम्स कंस्ट्रक्शन प्राइबेट लिमिटेड मासी किस्त मात्र दस हज़ार पर उपलग, तो अभी बुकिंग कराएं मात्रे क्यावन हज़ार रुपिये में आवास ये जमीन मात्र एक लाख रुपिये परती कठा तो जल्दी फोन उठाएं और संपर्क करें 7070909894, 8210975763, 7542931524, 6200102297, बलवाटोला करेला नातनगर भागलपूर ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का श्वागत है, आप देख रहें सिल्क टीवी आये बरतेगली खवर की ओर सहर की शुरत बिगार रहे अवैध होडिंग्स को हटाने के लिए सोम बार से निगम कर्मियों ने अतिक्रमन मुक्त अभ्यान सुरू कर दिया अभ्यान के पहले दिन सेंडिस कंपाउंड के चारो तरफ लगे होडिंग्स को निगम कर्मचारियों ने जब्त कर लिया होडिंग्स को हटाने में नगर निगम की दो टिम कारी कर रही है वहीं दूसरी टीम का चरी चौक से लेकर मनाली चौक तक होडिंग्स हटाने में लगे रहे दरसल सहर में लगे 80% होडिंग्स अवेध है जिससे निगम को राजस्वी की छती हो रही है जगदिसपूर प्रखंड के खिरिवांत के समीप नव निर्मित बाइपास के किनारे नगर निगम भागलपुर के द्वारा कूरे का अमबार लगा दिया गया है जहां आए दिन कूरे को डंप किया जाता है जिससे लोगों को परिसानियों का सामना करना पड़ता है कई बार ग्रामीनों ने इसका बिरोध किया लेकिन नगर निगम के लोगों ने डरा धमका कर भगा दिया और कूरे डंप करने का सिलसिला अब भी जारी है आपको बता दे कि यहां से महच कुछ दूरी पर ही प्रशिद बिद्याले है आपको बता दे एक तरब बिद्याले और दूसरी तरब कई गाउं है सवाल यह है कि सहर का कूरा गाउं में क्यों डंप किया जाता अगर डंप किया भी जाता है तो किसकी अनुमती से इसका जबाब सिर्फ और शिफ भागलपूर नगर निगम के पास है भागलपूर के SM कॉलेज में सोम बार को तरंग परतियोगिता को लेकर निर्थ गायन संगीत एवं नाटक का परदर्शन किया गया 28 नौमबर से 3 दिसंबर तक चलने वाली तरंग परतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए परति भागी अभी सही इसकी तैयारी में लग गड़ है इस दोरान संगीत विभाग की अध्यक्स डॉक्टर निशाजा ने बताया कि पटना विश्विद्याले में होने वाले तरंग परतियोगिता में चैनित होने के लिए SM कॉलेज में चल रही तैयारी में अच्छा परदर्शन करना होगा बता दे चैनित कलाकार 27 नॉंबर को पटना रवाना होंगे बाका के टाउन हॉल में रभिबार को गंगा बच्व अभ्यान के तहत समाजिक योध्धा सम्मान समहारों का आयोजन किया गया कारिक्रम का उद्खाटर रेंज डियाईजी विकास बैभव गंगा बच्व अभ्यान के संस्थापक विकास चंद्र उर्फ गुड्डू बाबा, रोमा ठाकूर एवं रौशन सिंग राठोर ने सयुप्त रूप से दीब चला कर किया समहारों में कई समाजिक योधाओं को डियाईजी एबम गुड्डू बाबा ने इसमिती चीन एबम सर्टिफिकेट दे कर समानित किया डियाईजी ने समहारों को संबोधित करते हुए कहा कि सकारात्मक सोच और संकल्प के साथ ही समाज को सही दिसा मिलती है वहीं गुड्डू बाबा ने कहा कि गंगा जैसी पवित्रता समाज में लाना ही उनका उद्देश है उन्होंने युवाओं को शामाजिक परिवर्तन की मुहीम में आगे आने की अपील की इस मौके पर आचारे बिने कुमार सिंग, संजै सिंग, लता, बंबं, यादव सहीद कई लोग मौशूद थे टेकनोलोजी के दौर में लोग अब साइवर क्राइम का सिकार हो रहा है अमरपूर में दो वैक्ति के खाते से 1,60,000 रुपए अचानक गायब हो गया इसको लेकर प्रित बैंक से लेकर थाना का चकर लगा रहा है लेकिन बैंक द्वारा उन्हें गोल मटोल जबाब दिया जा रहा है प्रित समीम खान ने बताया कि खाते से 80,000 की निकासी की गई है जिसका कोई मैसेज नहीं आया है वहीं महमदपूर निवासी संजीब सा ने बताया कि जब खाता अपडेट कराने बैंक गए उसकी दोरान उसके खाते से 80,000 रुपिया गायब पाया गया जिसके लिखित सिकायत साखा प्रवंदक से की गई है परमपूजे मुनी राज गनाचारे बिराग सागर जी महराज शोमबार को अपने विसाल संग के साथ नाथ नगर इस्थी चमपापूर दिगंबर जैन सिद छेतर पहुंचे इस दोरान उनके पहुंसते ही देश के विविन राज्यों से आए सरधालों में खासा उत्सा दिखा गया वहीं पूरा सिद छेतर सरधालों के जैगोश से गुंजे मान रहा जैन धर्म के बारवे तितंकर भगवान वाशु पूजी की पंच कल्यानक अस्तली पर पहुंच कर सभी संत काफी अभिभूत थे वहीं प्रतिमा के शमक्ष गनाचार बिराग सागर जी महराज ने संतों के साथ ध्यान किया सरधालों को शंबोधित करते हुए बिराग सागर जी महराज ने कहा कि आज समाज मानव मुलियों की जिस संकट के दौर से गुजर रहा है उसे उवरने के लिए अहिंसा को अपनाने की आवशकता है उन्होंने कहा कि जिसके हिर्दय में प्रतिशोध की भावना है वह वैक्ति सांति प्राप्त नहीं कर सकता है सवा का संचालन सिध छेतर के मंतरी सुनिल जैन ने किया इस अफसर पर असोग पांडे मनिस गंगवाल अजित जैन नितिन बर्जतिया उत्तम पाटनी सांती जैन सहित कई लोग मौशूद थे परमपुजी गनाचारे विराक सागर जी महराज ससंग चंपापूर सिर्चेतर पढ़ार चुके हैं जिसको लेकर जैन समाज में काफी हर्स है विविन राज्यों से बहुत सारे सरधालू बड़ी संख्या में यहां आये हैं आचारे सरी का दर्सन पुरे संख का करने के लिए आचारे सरी पद्विहार करते वे उडिसा से बंगाल और फिर बंगाल से बिहार की तरफ पढ़ा रहे हैं और यहां बहुत बड़ी संख्या में इतने बड़े संतों का जथा यहां पहुचा है कि ऐसा बहुत दुरलव है 25 मुनिराज और 28 आरीका माताजी का संग इस तरह का एक साथ दर्सन का सो भागे बहुत मुश्किल से प्राप्त होता है भागलपूर जिला परसासन की मेजवानी में चल रहे अंडर 17 किरकेट टुनामेंट में सोंबार को मदुवनी, मुंगेर, गया, वैसाली, भागलपूर, लखी सराय, सीता मरी के भी सेमी फाइनल मैच खेला गया जिसमें मुंगेर ने गया को चार विकेट से प्राजित कर दिया, वहीं भागलपूर ने लखी सराय को 10 विकेट से हराया, जबकि वैसाली ने मदुवनी को 54 रन से हराया सेमी फाइनल मैच सेंडिस कंपाउंड की भीतरी एबं बहारी मैदान में खेला गया पुरे टुनामेंट का आयोजन जिला खेल पदा दिकारी प्रमोध कुमार यादब की निगरानी में चल रहा है सयुक सचिप सुविर मुखर जी ने बताया कि 27 नॉमबर तक सेमी फाइनल मैच खेला जाएगा जबकि 28 नॉमबर को टुनामेंट का फाइनल मैच होगा इस अफसर पर टुनामेंट से जुरे कई लोग मौशूद थे चलते चलते फिर सक नचरालते आज की हेडलाइन्स पर पुर्व रेलवे के उप महा प्रवंदक पहुँचे भागलपूर रेलवे स्टेशन पर इसर सहीत कॉलनी का किया निरिक्षन दिये कई दिसाने देश एसपी अव्यान के नैत्रित में बालू घाटों पर चलाया गया छापे मारी अव्यान छे ट्रैक्टर सहीत चार बालू माफिया ग्रिपतार नावालिक से दुसकर्म के परियास मामले में कोट ने आरोपी को सुनाई सजा नाथनगर थाना छेतर की है घटना दो दिवस्ती युवा महुत्सवब का हुआ शुबारम परमपरागत कला को जिबंत रखने के उद्देश से हुआ है उजण और पिर पैथी में कटाव का कहर जारी देखते ही देखते गंगा में विलीन हुआ मंदीर फिलाल इस पुलेटिन में इतना ही नमस्कार झाल